हेलो फ्रेंड्स, मैं Dr. Ketan Shah Ahmedabad Gujarat से। आज हम बात करेंगे homeopathic medicine स्ट्रेमोनियम के बारे में। स्ट्रेमोनियम मैं ज़्यादातर बच्चों में यूज़ करता हूँ। ऐसा नहीं कि सिर्फ बच्चों की medicine है, लेकिन एक बोल सकते हैं कि ये फियर की medicine है। फियर के अलावा ये न्यूरोलॉजिकल सिम्टम्स है, या तो पैरालिसिस है, या कुछ मेंटल डिसऑर्डर है, बहुत सारे डिजीज में ये medicine यूज होती है। तो मैं बताऊंगा कि इसमें डर किस तरह से है। एक रिलीजियस मेनिया के नाम से जानते हैं कि ये medicine रिलीजियस मेनिया की medicine है, तो इसमें रिलीजियसनेस क्यों आता है वो मैं बताऊंगा। और अगर homeopathic स्टूडेंट को ज़्यादा कुछ स्टडी करना है तो लास्ट में मैं बताऊंगा कि इसको किस तरह से दूसरी medicine के साथ रूब्रिक से हम डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं, वो भी मैं बताऊंगा। तो शुरू करते हैं हम आज की medicine स्ट्रेमोनियम। स्ट्रेमोनियम ये प्लांट किंगडम की medicine है। हम उसको धतूरा बोलते हैं। हम आसपास में बहुत देखते हैं कि धतूरा हमारे आसपास होता है, तो ये धतूरा या तो थ्रोन एप्पल उसका कॉमन नेम है। ये medicine यंग पीपल और चिल्ड्रन में यूज होती है। इसमें जो सिम्टम्स आते हैं वो क्यों आते हैं? शॉक की वजह से, डर की वजह से, सन, ब्राइट ऑब्जेक्ट्स जो शाइनिंग वाले ऑब्जेक्ट्स होते हैं, इनसे लोगों को तकलीफ होती है। तो मैं स्ट्रेमोनियम कहाँ कहाँ ज़्यादा यूज करता हूँ, तो फियर के केसेस में, bedwetting, stammering, इपिलेप्सी, मिर्गी, सनस्ट्रोक, आंखों की कंप्लेन, फीवर में और कुछ मेंटल डिसऑर्डर में ये medicine बहुत अच्छे से यूज होता है। तो उसका सबसे मैंने बताया कि फियर सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। तो अकेला होने का डर, और अकेला भी वैसे नहीं, अंधेरे में अकेला रहने का डर, ये स्ट्रेमोनियम की सबसे बड़ा सिम्टम्स है। और पेशेंट क्या करता है, बच्चा क्या करता है, वो रात को अकेला सोएगा नहीं। आप बोलोगे कि जाओ बेटा जाके सो जाओ, मम्मी आती है, तो वो नहीं सोएगा। वो क्या करेगा, वो साथ में ही जाएगा। कई बार मैंने देखे है कि पेशेंट बच्चों को सुलाने के लिए अंदर जाते हैं, लाइट चालू रखते हैं और कई बार उनको सुला के बाहर आ जाते हैं। लेकिन जैसे ही बच्चा अकेला हो जाता है तो उसको महसूस हो जाता है, वो एकदम डर के उठ जाता है और आसपास में देखने लगेगा, और डर की वजह से जो आसपास में होगा उसको वो चिपक जाएगा। तो clinging ए स्ट्रेमोनियम का fear, fear in dark and fear की वजह से clinging, वो देखेगा नहीं कौन है, वो मम्मी है, पापा है, कुछ भी है, लेकिन वो उनको चिपक जाएगा। तो फियर बच्चों में मैंने बहुत देखा है, और बच्चों में कई बार।
मतलब ये फियर के साथ अगर कोई भी सिम्टम्स हो, उसको कफ कोल्ड भी हो या तो उसको bedwetting भी हो, अस्थमा हो, कोई भी हो, लेकिन अगर मैं ये सिम्टम्स देखता हूँ तो मैं स्ट्रेमोनियम उनको वन एम पोटेंसी में सिंगल डोज दे के वेट करता हूँ और बहुत अच्छा इम्प्रूवमेंट मुझे मिलता है। कई बार बच्चे बोलते हैं, बच्चे तो क्या बड़े को भी रात को लाइट चाहिए, उनको लगता है कि बंद जगह में उनको डर लगता है, लाइट चाहिए। और कई बार मैंने देखा है कि बच्चे मम्मी का हाथ पकड़ के या मम्मी के बाल पकड़ के इस तरह से भी सोते हैं। तो ये सब क्या है, clinging है। तो fear of alone in darkness, desire for light and because of fear clinging, ये आप समझ लो कि ये सबसे बड़ा स्ट्रेमोनियम का। और मैं मेरे 90% केसेस में यही रूब्रिक्स पे, यही सिम्टम्स पे पेशेंट को दवाई देता हूँ और बहुत अच्छे से रिजल्ट मिलता है। और भी क्या फियर है कि कोई उन पर अटैक करेगा, घोस्ट का, स्पिरिट का, कब्रिस्तान का, ये सब उनको डर रहता है। और फियर की वजह से वो रात को जग जाएंगे, चीस लगाएंगे और किसी को भी वो चिपक जाएंगे, कौन है वो नहीं देखेंगे लेकिन क्लिंग कर देंगे। तो और भी डर है उसमें स्ट्रेमोनियम में कि एनिमल्स, कुत्ते वगैरह का भी डर रहता है, अलग-अलग इंसेक्ट का डर रहता है, छोटे-छोटे इंसेक्ट का भी स्ट्रेमोनियम पेशेंट को डर लगता है। Lives under the impression of some immediate danger, कुछ हो जाएगा। Fear of water, violence, close place, tunnel, suffocation feel होगा, तो बंद जगह का डर होता है, बहता पानी का डर लगता है उसको। और फियर की वजह से क्या होगा, मैंने बताया उस तरह से, या तो क्लिंग कर देगा या तो स्ट्राइक करेगा। आप देख सकते हो किस तरह से बच्चा डर की वजह से क्लिंग कर सकता है। ये स्लाइड में बहुत अच्छे से पूरे आप सोच सकते हो कि स्ट्रेमोनियम यहाँ आप समझ सकते हो। Night terror in children, somnambulism मतलब रात को चलना, नींद में चलना। अब हम बोलते हैं कि रिलीजियसनेस, रिलीजियसनेस इसमें बहुत इम्पोर्टेंट है। तो किस तरह से रिलीजियसनेस आती है, वो पेशेंट क्या करता है कि ऐसा समझ, ऐसा फीलिंग आता है गॉड ने मुझे छोड़ दिया है, या तो पेशेंट को ऐसा लगता है गॉड के साथ मैं बात कर रहा हूँ या गॉड उनसे बात कर रहे हैं, और उसकी वजह से क्या होगा, डिस्पेयर ऑफ साल्वेशन और प्रेयर, प्रेइंग प्रेइंग प्रेइंग।
chanting and religious obsession. अब मैं जिस तरह से रिलीजियसनेस स्ट्रेमोनियम की समझा हूं, मैं आपको बता रहा हूं कि बच्चा तो डर में किसी को चिपक जाता है, बड़ा क्या करेगा? बड़े को अगर कोई डर है, कोई चिंता है, तो वो किसको क्लिंग कर रहा है? तो गॉड को क्लिंग कर रहा है। उसको मन में यही है कि बस ये गॉड ही मुझे बता बचाएंगे। तो जब भी उसको कोई डर आता है, थ्रेटनिंग आता है, तो वो चैंटिंग शुरू कर देता है, प्रेइंग शुरू कर देता है। और इसी तरह ही मैं समझता हूं कि रिलीजियस मेनिया जो है स्ट्रेमोनियम में इस तरह से आता है। ऐसा नहीं है ये पेशेंट रिलीजियस है, ये पेशेंट लेसिवियस भी है, उसको सेक्सुअल थॉट्स भी है। उसका एक सिम्टम्स है कि आ, उसके हाथ जेनाइटल पे ही रहेगा। बच्चों में हमने देखा है कि अपना हाथ जेनाइटल पे रहता है, तो सेक्सुअलिटी भी है। लेकिन मैं समझता हूँ उस तरह से डर की वजह से जो रिलीजियसनेस आता है, भगवान से प्रेइंग आता है, भगवान से क्लिंग करता है, भगवान हो, अल्लाह हो, कोई भी हो, बस उसको यही लगा लगता है कि मुझे धर्म ही बचाएगा, तो तब इस तरह से रिलीजियसनेस है। ये मेरा अंडरस्टैंडिंग है, आप समझ सकते हो कि इस तरह से मैंने स्ट्रेमोनियम को समझा है। ये पेशेंट बहुत टॉकेटिव होता है, चाहे वो रिलीजियस सब्जेक्ट्स पे बातें करेगा या कोई भी सब्जेक्ट्स पे बातें करेगा, लेकिन टॉकेटिव पेशेंट है। stammering बहुत अच्छे से, एक हकलापना और तोतलापना, ये दो सिम्टम्स है, दो अलग अलग चीजें हैं। तो हकलापना मतलब कि क्या, इसको जो फर्स्ट वर्ड्स बोलना है, देखो आप स्लाइड में देख सकते हो, उसको हेलो बोलना है तो हेलो हेलो, उस तरह से जो फर्स्ट वर्ड है वो काफी लंबा हो जाता है। Extend himself a long time before starting speaking. तो उस तरह से वो, और ये हकलापना होता है। तोतलापना मतलब अगर एक वर्ड्स बोलना है उसकी जगह से उसका एक आध वर्ड अलग निकल जाएगा, उसको तोतला तोतलापना बोलते हैं। तो ये बहुत अच्छी दवाई है, आप बोल सकते हो कि stammering स्पीच के लिए, और जिसमें फर्स्ट वर्ड बोलने में पेशेंट को तकलीफ होती है वहां आप स्ट्रेमोनियम यूज कर सकते हैं। अब आपके सिम्टम्स, उसको जो ब्राइट लाइट आती है, मिरर के सामने से लाइट आएगी, या तो जो रनिंग वाटर है वहां से अगर रिफ्लेक्ट होके कोई भी लाइट अपने आप पर आता है तो ये पेशेंट देख नहीं सकता है, वो इंटॉलरेंस होता है। शाइनिंग ऑब्जेक्ट से जो लाइट आती है, मैंने बताया कि बहुत उसको बोलने की आदत है, लॉक्यूसिटी मतलब बहुत बातें करता है, रिलीजियस बातें करेगा या कोई भी सब्जेक्ट पे बातें करेगा।
आंखों में के सिम्टम्स है, फिक्स आई है, स्टेयरिंग है, वाइड ओपन है। मैंने बोला ना ये कुछ मेंटल सिम्टम्स में भी आ, आ, ये दवाई यूज होती है। तो कुछ मेंटल पेशेंट होते हैं स्क्रीजोफेनिया के या मैनियक डिसऑर्डर के या पैरानॉइड्स पेशेंट होते हैं, इसमें शायद इस तरह की आप आंखें देख सकते हो। और आंखों की स्क्विंट में काम आती आने वाली दवाई है। लेक्रिमेशन, हेडेक के वक्त, फीवर के वक्त, कान के दर्द के वक्त उनको आंखों में से पानी आता है। नाइट ब्लाइंडनेस, रात को दिखने में तकलीफ होती है। इसमें माउथ एंड थ्रोट दोनों बहुत ड्राई होते हैं एंड उसकी वजह से जो खाना निकालना वो करना होता है, स्वेलो करना है, वो बहुत डिफिकल्ट होता है। लेकिन ड्राइनेस के साथ उसको बहुत प्यास भी बहुत लगता है। हेडेक ऑक्सीपुट्स में भी होता है, फोरहेड में भी होता है। ये हेडेक के लिए अच्छी दवाई है। और हेडेक क्यों होता है? सन की वजह से होगा, गर्मी की वजह से होगा, तो ये सब हेडेक के लिए, हेडेक में उसको सेंस ऑफ सफोकेशन आएगा। और इसमें जो डिस्चार्ज होता है, यूरिन है, स्टूल है, पसीना है, पीरियड्स है, या तो सप्रेस हो जाएगा या तो वो इतनी मतलब यूरिन इतना पास नहीं होगा या तो सप्रेस हो जाएगा। इसकी वजह से जो भी प्रॉब्लम है उसमें आप स्ट्रेमोनियम या तो डिस्चार्ज है वो होगा ही नहीं, सप्रेस कर दिया गया होगा, या तो बहुत कम फ्लो बहुत कम हो जाता है, तब जो सिम्टम्स आते हैं तब आप स्ट्रेमोनियम सोच सकते हैं। यूरिनरी सिम्टम्स में खास करके जो ओल्ड पीपल है उसमें पेशाब रुक जाता है ब्लेडर के स्पाज्म की वजह से। बहुत खांसी की बहुत अच्छी दवाई है। आपको पता है कि ये डेलीरियम की medicine है, trio of delirium, belladonna, hyoscyamus और स्ट्रेमोनियम। तो ये सारी medicine, तीनों medicine बहुत अच्छी कफ की medicine है, फीवर की medicine है, गले के प्रॉब्लम की दवाइयाँ है। तो इस तरह से इसमें भी बहुत अच्छे से कफ होता है। कफ इसमें कोई ब्राइट ऑब्जेक्ट को देखते हैं, लाइट को देखते हैं या फायर को देखते हैं, तब उसको खांसी शुरू हो जाती है। अब काफी न्यूरोलॉजिक प्रॉब्लम मतलब चेता तंत्र, नर्व्स पे इफेक्ट करने वाली दवाई है, जिसमें कोरिया, इपिलेप्सी, इपिलेप्सी मतलब मिर्गी, ये सब फ्राइट की वजह से होता है। उसके कुछ मसल्स के पास पार्ट्स है, कुछ पार्ट में मसल्स का एक ट्रिमलिंग सेंसेशन आता है और कन्वल्जन, मिर्गी में जो कन्वल्जन आता है वो फियर की वजह से हो या तो मास्टरबेशन की वजह से हो। हम जानते हैं कि पार्किंसंस बहुत ऐसी बीमारी है कि जो जल्दी ठीक होने वाली बीमारी नहीं है, जहां पेशेंट को इनवॉलंटरी ट्रिमलिंग होता है। और इसमें ये सब दवाई, ट्रिमर्स मतलब छोटे छोटे पेशेंट को ऐसा लगता है कि मेरा हाथ ध्रुज रहा है, मतलब हाथ में ट्रिमर्स है, नर्वसनेस की वजह से भी हो सकता है।
और कई बार स्ट्रोक के बाद जो पैरालिटिक कंडीशन हो जाती है, पैरालिसिस हो जाता है, या जहाँ न्यूरल न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर होता है, डैमेज होता है, उसमें भी स्ट्रेमोनियम यूज होता है। Painlessness of complaint usually painful, ये बहुत अच्छा सिम्टम्स है कि यूजुअली उसको पेन होना चाहिए ऐसी इंजरी की वजह से कि कोई कोई सिम्टम्स में, लेकिन उसको पेन नहीं होता है। यूजुअली जहाँ पेन होना चाहिए यहाँ ये पेशेंट को पेन नहीं होता है। उसको नींद आती है बट वो सो नहीं सकता है। आंखों में उसकी सॉरी नींद में उसकी आंख है वो ओपन रहती है और डर के मारे उड़ जाता है, वो जो हमने डिस्कस कर दिया है ऑलरेडी। डिल्यूजन है, बहुत सारे डिल्यूजन की गोष्ट है और मैं भगवान से बात करता हूँ, इस तरह के बहुत अच्छे डिल्यूजन। मेनिया हमने बात किया, डेलीरियम और मेनिया की, रिलीजियस मेनिया हो, सेक्सुअल मेनिया हो, स्किज़ोफ्रेनिया के पेशेंट में भी बहुत अच्छे से स्किज़ोफ्रेनिया हो, पैरानॉइड पेशेंट हो या डिप्रेशन, मैनियक डिप्रेशन के पेशेंट हो, उसमें स्ट्रेमोनियम बहुत अच्छे से यूज हो जाते हैं। अब मैं बताने जा रहा हूँ कुछ ऐसे रूब्रिक्स जहाँ स्ट्रेमोनियम भी है और साथ में दूसरी medicine भी है, तो आप यहाँ कंपेयर कर सकते हैं। तो एक medicine company desire for at night, उसको अकेला सोने में डर लगता है, खास करके रात को अकेले और अंधेरे में, तब आप स्ट्रेमोनियम सोच सकते हो। और light desire for, stramonium patient को लाइट और कंपनी चाहिए और गर्म वार्मथ, इससे उसको अच्छा लगता है। तो ऐसे कौन से पेशेंट, बेलाडोना है, जेलसेमियम है, स्ट्रेमोनियम है, उनको लाइट चाहिए, मतलब अंधेरा अच्छा नहीं लगता है। और फियर की दवाइयाँ, तो aconite, argentum nitricum, arsenic, aurum, belladonna, borax, calcarea, calcarea phos, graphites, ignatia, lycopodium, lysine, phosphorus, stramonium, ये सारे फियर के रूब्रिक्स में आप ले सको, ऐसी दवाई है। फियर ऑफ टनल्स, यहाँ और भी एक रूब्रिक है, फियर ऑफ नैरो प्लेसेस। कई लोगों को लिफ्ट वगैरह में डर लगता है या बंद जगह में डर लगता है, वैसे ही तो आप ले एक और रूब्रिक भी ले सकते हो, फियर ऑफ नैरो प्लेसेस, लेकिन fear of tunnels, argentum nitricum और स्ट्रेमोनियम medicine है। ऐसे ऐसे पेशेंट जो बहुत जल्दी डर जाते हैं, चौंक जाते हैं, फ्राइटेंड इजीली, तो argentum nitricum, arsenic, baryta carb, belladonna, borax, ये सारी medicine है। रिलीजियस अफेक्शन, और जो लोग बहुत रिलीजियसली ऑक्यूपाइड रहते हैं, नो डाउट सबका रीजन अलग-अलग होता है, वो हमें अंडरस्टैंड करने पड़ेगा कि ये पेशेंट क्यों रिलीजियस है। हायोसाइमस भी बहुत सेक्सुअल लेसिवियस मेनिया है तो भी रिलीजियस है, लेकेसिस में भी लेसिवियस मेनिया है और वो भी रिलीजियस है, लिलियम टीग है, लाइकोपोडियम है, sepia, stramonium, sulphur, veratrum, zincum, ये सारी medicine रिलीजियस अफेक्शन में आप ले सकते हो fear of dark, cannabis indica and stramonium. Clinging children in awakens terrified no knows no one scream cling to those near one. तो बोरेक्स और स्ट्रेमोनियम उसमें आप ले सकते हो। बोरेक्स में आपको और भी पता है कि फियर ऑफ डाउनवर्ड मोशन है, नीचे जाने का डर है। इस तरह से उसको इस तरह का स्ट्रेमोनियम की तरह अंधेरे का भी डर है और वो डर की वजह से आसपास में क्लिंग कर जाएंगे। तो स्ट्रेमोनियम और बोरेक्स आप दोनों डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं, खास करके बच्चे के केस में। और जब कब्रिस्तान का डर रहता है तो मर्क्यूरी स्ट्रेमोनियम, या तो जहाँ भी डेड बॉडी जहाँ भी जलाया जाता है या दफनाया जाता है वो जगह का डर रहता है तो आप मर्क्यूरियस और स्ट्रेमोनियम सोच सकते हैं। कुछ अननोन लोगों की प्रेजेंस में तकलीफ बढ़ जाती है तो वो फेस नहीं कर पाता है, प्रेजेंस ऑफ स्ट्रेंजर्स एग्रावेट, तब एम्ब्रा ग्रेशिया है, बेराटा कार्ब है, ब्रायोनिया, स्ट्रेमोनियम, थूजा, ये सब medicine आप सोच सकते हैं। और कोई डर लगा हो, डर की वजह से कुछ प्रॉब्लम आ गए हो तो उसमें Apis, argentum nitricum, belladonna, bufo, causticum, hyoscyamus, ignatia, lachesis, natrum mur, nux vomica, sepia and stramonium. तो इस ये सारी medicine मैंने डिस, डिस्कस किया है स्ट्रेमोनियम के साथ। आप और कौन सी medicine सोच सकते हैं? तो स्ट्रेमोनियम फियर की, रिलीजियस मेनिया की, उसके नर्वस न्यूरोलॉजिकल सिम्टम्स में भी इफेक्ट करने वाली दवाई, फीवर में भी मैं यूज करता हूँ। फीवर विथ पसीना, स्वेटिंग, और स्वेटिंग से उसको आराम नहीं होता है। बहुत सारे डिजीज में, स्किन के डिजीज में भी ये medicine बहुत अच्छे से काम आती है। लेकिन मेन बात यही है कि सिम्टम्स मिलने चाहिए। अगर आपको सिम्टम्स मिलेगा तो आप उसको पक्का मैच कर सकते हैं और दे सकते हैं। यूजुअली मैं स्ट्रेमोनियम वन एम पोटेंसी में ही सिंगल डोज देता हूँ। अगर फीवर और कफ वगैरह में यूज करना हो तो ही कुछ थर्टी या टू हंड्रेड पोटेंसी में रिपीट करता हूँ। बाकी स्ट्रेमोनियम वन एम पोटेंसी में देके बहुत अच्छे रिजल्ट पाता हूँ। आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगली बार कोई और टॉपिक के साथ फिर मिलेंगे। Thank you very much.